Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ potato bhujiya recipe. बिल्कुल बाज़ार जैसी भुजिया बना करके तैयार की है मैंने, तो आप वीडियो को लास्ट तक देखें। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें। पोटैटो लेंगे, पोटैटो को मैंने बॉईल कर लिया है और कद्दूकस कर लिया है। बेसन बेसन एक कप लेंगे। फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी हमारी भुजिया बन करके तैयार होगी। तो एक बाउल ले लेते हैं फटाफट से और बाउल में ऐड कर देंगे हम पोटैटो, ग्रेट किए हुए पोटैटो। बेसन ऐड करेंगे, बेसन इसको थोड़ा सा मिक्स कर देंगे। अब साथ में कुछ स्पाइसेस ऐड कर लेते हैं जिससे कि हमारी भुजिया का फ्लेवर बिल्कुल बाज़ार जैसा हो। तो फ्रेंड्स, ऐड करेंगे टर्मरिक पाउडर, कोरिएंडर पाउडर, गरम मसाला थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा गरम मसाला ऐड नहीं करेंगे, थोड़ा सा। साथ में ऐड कर देंगे चाट मसाला, जिससे बिल्कुल बाज़ार जैसा फ्लेवर आता है। फ्रेंड्स, इसको आप बिल्कुल भी स्किप ना करें चाट मसाले को। नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, नमक, काला नमक भी डाल देंगे थोड़ा सा, उससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है potato bhujiya में। तो थोड़ा सा काला नमक डालेंगे, काला नमक अच्छे से मिक्स कर देंगे और डो बना करके तैयार करेंगे। उससे पहले हम थोड़ा सा इसमें लेमन जूस ऐड कर लेते हैं। लेमन जूस से भी काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। तो लेमन जूस ऐड करने के बाद इस इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और डो बना करके तैयार कर देंगे। डो हमें ऐसा बनाया बनाना है कि बहुत ज़्यादा पतला भी ना हो और बहुत ज़्यादा टाइट भी ना हो। एकदम बढ़िया डो बन करके तैयार हुआ है फ्रेंड्स। तो थोड़ा सा ऑयल लेंगे हाथों पे और ऑयल लेकर के हाथों पे डो को ग्रीस करेंगे और थोड़ा सा डो को हाथों से मसल करके चिकना लेंगे, जो इसमें एक अच्छी सी स्मूथनेस आ जाए ताकि हमारी potato bhujiya अच्छे से बन सके और क्रिस्पी हो सके। तो इसको थोड़ा सा चिकना लेंगे हाथों से। ये देखिए, आप देख सकते हैं डो की कंसिस्टेंसी किस तरीके की है। मैंने डो को चिकना लिया है। नमकीन मेकर लेंगे, नमकीन मेकर को अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे ताकि इसमें डो चिपके ना। और इसमें जाली सेट कर लेंगे, potato bhujiya वाली जाली सेट करेंगे खोल करके। फ्रेंड्स, ये मार्केट में बड़ी ही आसानी से मिल जाता है नमकीन मेकर। अगर आपको आसपास नहीं मिल रहा है तो आप ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। मैंने इसको ऑनलाइन मंगाया है। अगर आपको नहीं मिल रहा है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका link दे दूँगी, आप वहाँ से जा कर के ख़रीद सकते हैं इसको। Potato bhujiya वाली जाली निकाल लेंगे और उसको सेट करेंगे। तो जो सबसे बारीक हमारे पास जाली है उसको सेट करेंगे इसमें और इसको ऑयल से ग्रीस कर लेंगे।
ऑयल से ग्रीस करेंगे अच्छे से ताकि इसमें डो चिपके ना। और नमकीन मेकर को भी अच्छे से हम ग्रीस कर लेते हैं ताकि डो इसमें बिल्कुल ना चिपके और नमकीन बनाने में आसानी हो हमें। सेट कर देंगे जाली को और डो फिल करके तैयार करेंगे इसमें। तो मैं सारा डो एक ही बार में इसमें फिल कर दे रही हूँ और इसमें आ पा रहा है डो सारा। मैंने इतना ही डो बना करके तैयार किया है कि एक बार में मैं नमकीन बना सकूँ। और फ्रेंड्स, एक ही बार में डो बनाने से काफ़ी सारी नमकीन बनी है। ऐसा नहीं है कि थोड़ी सी नमकीन बनी है, काफ़ी बनी है। अभी आप देखेंगे वीडियो में कि मैंने इससे कितनी सारी नमकीन बना करके तैयार की है। तो बंद कर लेते हैं। मैंने गैस पर कढ़ाई रख दी है, ऑयल हमारा गर्म हो गया है potato bhujiya फ्राई करने के लिए। ऑयल गर्म होने के बाद मैंने गैस के फ्लेम को एकदम लो कर दिया है, क्योंकि गैस का फ्लेम एकदम लो होना चाहिए, नहीं तो potato bhujiya हमारी जल जाएगी, क्योंकि ये बहुत ही पतली होती है और हमें इसको काफ़ी क्रिस्पी बनाना होता है। तो इसका फ्लेम एकदम लो कर लेंगे गैस का फ्लेम, और हाथों से प्रेस करते हुए इसी तरीके से भुजिया छोड़ते जाएंगे चारों तरफ इसमें। फ्रेंड्स, इसको छोड़ने में थोड़ा सा टाइम लगता है, थोड़ा सावधानी से छोड़ें आप। बहुत ज़्यादा समय तो नहीं लगता है, लेकिन थोड़ा सा पेशेंस आपको रखना पड़ेगा। अगर आपका डो बहुत ज़्यादा टाइट हुआ तो बहुत ज़्यादा समय आपको लग सकता है। अगर पतला हुआ तो आपकी भुजिया अच्छे से नहीं निकल पाएगी, तो आपका डो पतला नहीं होना चाहिए फ्रेंड्स। अब देखिए थोड़ी देर में इसमें काफ़ी सारी भुजिया बन करके तैयार हो जाएगी। और खाने में फ्रेंड्स ये बहुत ही टेस्टी लगती है। आपके घर पर कोई गेस्ट आया है, आप उसके लिए बना सकते हैं। आप अपने बच्चों को घर पर potato bhujiya बना करके दे सकते हैं। बाज़ार की ना देने से तो अच्छा ही है कि आप अपने घर पर potato bhujiya बनाएं और अपने बच्चों को खिलाएं। घर की बनी हुई चीज़ें अच्छी होती हैं, हाइजीनिक होती है। बिल्कुल Haldiram जैसी हम भुजिया बना करके तैयार करेंगे। ये जो आप देख रहे हैं ना फ्रेंड्स, ये आपस में चिपक रही है, ये बिल्कुल भी चिपकी नहीं रहेगी, एकदम बढ़िया खिली खिली हो जाएगी थोड़ी देर में। जब हम इसको निकालेंगे, उसके बाद जब इसको क्रश करेंगे तो ये एकदम बढ़िया भुजिया बन करके तैयार होगी। पलट देंगे। ये बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाती है, ऐसा नहीं है कि इसको फ्राई होने में बहुत समय लगता है, क्योंकि ये पतली इतनी होती है कि बहुत जल्दी से फ्राई हो जाती है। निकाल लेंगे इसको, किसी प्लेट में निकालेंगे। पहले जाली में निकाल लेंगे ताकि जो इसमें एक्स्ट्रा ऑयल है थोड़ा सा वो निकल जाए। आपने देखा होगा कि बाज़ार वाली जो भुजिया होती है उसमें बिल्कुल भी ऑयल नहीं होता है, तो इसका भी सारा ऑयल हम निकाल देंगे, एकदम ड्राई हो जाएगी ये।
अब निकाल देते हैं, अलग रख देते हैं इसको और इसी तरीके से सारी potato bhujiya फ्राई करके हम तैयार करेंगे फ्रेंड्स। जितना भी डो हमारा मेकर में बचा है, उसे इसी तरीके से बार बार हम भुजिया कढ़ाई में छोड़ते जाएँगे और बार बार फ्राई करते जाएँगे। तब तक कि हमारा डो फिनिश नहीं हो जाता है, तब तक इसी तरीके से करते रहेंगे। बीच बीच में क्या होता है फ्रेंड्स, जब नीचे इसका, इसकी जो कील है मेकर की नीचे चली जाती है तो डो निकलना बंद हो जाता है। आप उसको खोलें फिर से और कील को ऊपर करें और फिर से आप बनाना शुरू करें तो आपकी भुजिया जितना भी आपका डो है, सारे डो से आपकी भुजिया बन पाएगी। तो हमारी potato bhujiya बन कर के तैयार है और आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारी पोटैटो जाली इससे बनी है। ये देखिए कितनी सारी जालियाँ बनी हैं इससे और काफ़ी क्रिस्पी है फ्रेंड्स। मैं हाथ से ऐसे क्रश कर रही हूँ इसको तो इससे काफ़ी आवाज़ें निकल रही हैं। और ये देखिए बिल्कुल ड्राई है, ऐसा नहीं है कि इसमें ऑयल है, बिल्कुल भी ऑयल नज़र नहीं आ रहा है। सो फ्रेंड्स, हमारी potato bhujiya बनकर के तैयार है, बिल्कुल मार्केट जैसी भुजिया बनी है। सो फ्रेंड्स, आप भी बनाएं। और इसमें मैंने थोड़ा सा चाट मसाला ऐड किया है ऊपर से, ताकि इसको एक अच्छा सा फ्लेवर दे सकूं, बिल्कुल बाज़ार जैसा। आपकी मर्ज़ी है, अगर आपको पसंद नहीं है तो आप रहने दें, आप ना मिक्स करें, मिक्स कर देंगे। सो फ्रेंड्स, बनाइए, खाइए और अपना एक्सपीरियंस आप मेरे चैनल पर कमेंट बॉक्स में मुझसे शेयर कीजिए। अगर इस रेसिपी से जुड़ा कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में है तो आप मेरे चैनल पर कमेंट बॉक्स में मुझसे शेयर कर सकते हैं, उसका आंसर आपको ज़रूर मिलेगा। एक बार फिर मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप देखते रहिए Renu's Kitchen. और मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.